हमस्कार प्यारे बिर्तियों स्वागत है पर फिर से आप सभी का सक्सेस पॉइंट इंडिया चैनल के बेदरीन जी की कुछ सिरीज में प्यारे बिर्तियों उत्तरपदेश पुलिस आरक्सी भरती 6244 री एक्जाम 2024 में के अंतरगत जो सक्सेस पॉइंट परिवार की तरफ से जो एक प्रैक्टिस सेड चलाए जा रहे हैं प्यारे बिर्तियों बात करें तो दो बाहर दो बजे से आपको मिलेगा हिंदी का प्रैक्टिस सेड जो कि रिशव सरद्वार लिया जाता है प्यारे बिर्तियों ठीक तीन बजे दो पार में आपको मिलेगा GS और Current Affair PYQ-based जो आपको Series मिलेगी प्यारे बिरतियों तीस Questions के डेली मिलती है प्यारे बिरतियों जो कि मैं आपके सामने रामतिवारी लेकर के आता हूँ प्यारे बिरतियों सायम 7 बजे से प्यारे बिरतियों आपको मिलेगी विवेक सरद्वारा जो है तो Mathematics का PYQ-based practice set तो वहीं प्यारे बिरतियों रात 3-8 बजे एक पर फिर से जो है तो reasoning का booster dose मिलेगा रेसफ सरगे द्वारा तो प्यारे बिरतियों 60-244 में से आपकी seat सुनस्षित करने के लिए अमारी team लेकर के आई आपके लिए सभी और हर एक segment के practice set इसी practice set के अंतरगत प्यारे बिरतियों आप मुझे देख पा रहे हैं और आज है आपके सामने GKGS का practice set number 3 और इस पर प्यारे बिरतियों बात करेंगे तो सबसे पहले प्रारंब करते हैं आज की इस class और मैं बता दूँ आज की class का format कि 25 questions आपको भी IQ based होंगे और 26 से लेकर के 30 questions तक प्यारे बिरतियों आपको मिलेंगे जो है तो current affair जिसको हमने December से लेकर के प्रारंब किया December 2013 से तो प्यारे बिरतियों बात करें आज की पहले प्रस्न की तो आज का पहला प्रस्न है ध्यान से सुनियेगा एक copy और pen लेकर के बैठ सकते हो कुछ भी महत्तपूर्ण लगे उसको तुरंत note कर सकते हो प्यारे बिरतियों बोर्ड में थोड़ा सा जगे को देखते हुए यहाँ पे हम options नहीं लिख पा रहे हैं चुकि देखिए 30 question है और 30 question में 30 question और उनके सभी option आपके सामने में लिखने में असमर्त हूँ प्यारे बिरतियों इसलिए चीजों को समझते हुए हमारी मजगूरी को ध्यान में रखते हुए प्यारे बिरतियों मुझे उम्मीद है कि फिर भी आप इसे satisfied होंगे फिर भी आप daily आते हैं daily पढ़ते हैं आप लोग प्यारे बिरतियों आपकी यही निरंतर भेनत आपको एक दिन सफलता की मुकाम पर लाकर के खड़ा करेगी प्यारे बिरतियों प्रारंब करते हैं आज की इस कलास को जहां भी important point लगे उसको note जरूर करिएगा पहला प्रशने प्यारे बिरतियों कि Alfred Nobel ने किसका अविस्कार किया प्यारे बिरतियों Alfred Nobel ने किसका अविस्कार किया प्यारे बिरतियों पहला प्रशने पूचा जा रहा है ये वही Alfred Nobel है जिनके इस वरती पर Nobel पुरुस्कार का आयूजन किया जाता है प्रतिवर से प्यारे बिरतियों बात करें तो जो Alfred Nobel थे तो ये स्वीडन के वैग्यानिक थे ठीक है कहां के वैग्यानिक थे स्वीडन के वैग्यानिक थे प्यारे बिरतियों इन्होंने 1860 में 1860 में हमेशा याद रखिएगा 1860 में इन्होंने डायनामाइट इन्होंने डायनामाइट की खोच की थी बिर्तियों इन्होंने डायनामाइट की खुच की अलफिर नोबिल ने जो की एक सुडर के वैग्यानिक थे प्यारे बिर्तियों नोबिल पुरुसकार की जो इस्थापना है वो नोबिल फाउंडेशन द्वारा 1901 में की गई थी जो की इनके जर्म दिवसपर्व जो है तो प् बिर्तियों विशेश तरीके से 6-6 त्रों में दिया जाता है आपका नोबिल पुरुसकार जो की स्वीडन के वैग्यानिक अलफ्रेड नोबिल की इसमर्ति पर आधारित होता है अगले प्रशन पर आते हैं देखिए अगला प्रशन है कि वायु मंडल के उर्धु पातन प् प्रक्रिया को क्या कहा जाता प्यारे बिर्तियों ये पूंचा ग्या है आपसे तो हमेशा याद रखिएगा कि प्रत्वी के संपर्क में आने वाली जो वायु है ये गर्म होकर के धाराओं के रूप में लंबवत उठती है और वायु मंडल में तापमान का संच्रण करती ह मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ प्यारे बिर्तियों कि उर्द तापन क्या है वायु मंडल के उर्द तापन प्रक्रिया को क्या कहा जाता तो हमेशा ध्यान से सुनिएगा कि प्रत्वी के संपर्क में जो आने वाली वायु है ये गर्म होकर धाराओं के रूप मे लंबवत उठती है और वायु मंडल में तापन का संचरण करती है प्यारे बिर्तियों वायु मंडल के लंबवत तापन की ये प्रक्रिया समवहन कहलाती है प्यारे बिर्तियों हमेशा याद रखियेगा इसे समवहन के नाम से जाना जाता है अगले प्रस्न पर आते हैं प् मगद का वो छेत्र जहां पे हर एक वंस की स्थापना हुई है वो याद आएगा आपको प्यारे बिर्तियों 544 इसा पूरू में प्यारे बिर्तियों सबसे पहले मगद में मगद में प्यारे बिर्तियों हर एक वंस की स्थापना की थी हर एक वंस की स्थापना की प्यारे बिर्तियों सबसे पहले बिम्बिसार इसका सबसे पहला जो है तो वास्तविक संस्थापक माना जाता है मगद छेतर का प्यारे बिर्तियों बिम्बिसार को मगद समराज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है उन्होंने हर एक वंस की स सक्त्र ने ही अपने पिता की हत्या कर दी थी और पिता की हत्या करने के काण आजाध सक्त्र को कुड़िक कहा जाता है हमेशा इस पॉइंट को याद रखिएगा कुड़िक कहा जाता है प्रीवेस एरफ questionस में पूछा गया इसको तो प्यारे बिर्चिहों बात करें वो राजा वास्तुकार महा गूविंद ने कलियर हो गया अगले प्रशन पर आईगे अगले प्रसन है कि वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है सबसे पहले बात करते हैं वेद की वेद कितने? चार वेद त्राई में तीन हटा कौन? अठर्व वेद तो टोटल वेद कितने? चार, चार में कौन कौन से? सबसे पुराना रिगवेद, इसके बाद साम वेद, फिर यजुरुवेद, फिर चोथा अथरवेद, क्लियर हो गया, जो पहला सबसे पुराना है, पुराना आपका कहलाता है, पुराना कहलाता है आपका रिगवेद, आयरुवेद के नाम से जानते हैं, रिगवेद का पढ़ने वाला होत्र के नाम से जाना जाता है प्यारे बिर्तियों, इस रिगवेद के अंतरगत प्यारे बिर्तियों दसमंडल और दससो अठाइज सूक्त मिलेंगे आपको, जिनमें से देवताओं की इस्तुति की गई है, रिगवेद में सबसे ज़्यादा इंदर देवता की मतलब को महत्तता दी गई है प्यारे बिर्तियों, इसको पढ़ने वाला होत्र कहलाता है, इसके उपवेद का नाम आयरवेद है प्यारे बिर्तियों, रिगवेद के बारे मैंने आपको पूरा डेटेल से बता दिया, ठीक है, अगले प्रिस्न पर आजाईए, अगला प्रिस्न क्या कहता है, जरा देखिए, सबसे पुराना महाकाव की जब भी प्यारे बिर्तियों बात होगी, तो हमारे दिमाग में, हमारे दिमाग में रामाड और महाभारत दोनों याद आएंगे हमको, कि रामाड पुराना है या महाभारत पुरानी है, क्योंकि प्यारे बिर्तियों, 400 इसापूर में ही इन दोनों को क्रमसा, रा कौनों दिमाग में आते हैं प्यारे भृतियों अब मैं क्या करूं कौन सा सही करूं प्यारे भृतियों तो हमेशा याद रखिएगा कि काल करम के अनुसार से अगर देखें तो रामायण का काल जो है वो महाभारत के काल से पहले आता है प्यारे भृतियों तो कि महाभारत में भगवान राम का जिक्र किया गया है महा भारत में भगवान राम का वरणन मिलेगा मर्यादा पुरसुत्तम स्री राम का वरणन मिलता है महा भारत में प्यारे बिर्तियों तो ये माना गया है कि महा भारत से पहले यदि राम थे तो राम का जिक्र प्यारे भृतियों रामाड में है तो महा भारत और रामाड में सबसे पहले कौन? बोलो रामाड कौन है? रामाड है तो इस हिसाफ से कह सकते हैं प्यारे भृतियों कि रामाड जो है मारा सबसे पुराना हिंदू महा काव है सबसे पुराना रामाड, सबसे पुराना हिंदू महाकव है तो यहाँ पे आप लिखिएगा रामाड आपका सही उत्तर है किलियर हो गया, ठीक है? सबसे पुराना महाकव और सबसे प्राचीन वेद आपका रगवेद हो जाएगा इधर ज़रा ध्यान दीजिए, कहरा है कि होई सलेश्वर मंदर कहां परिस्तित है? यह आप से पूँछ रहा है, कहरा है कि होई सलेश्वर मंदर कहां परिस्तित है प्यारे बिर्तियों इसका निर्माण बार्मी सताब्दी में राजा विश्नु वर्धन के काल में किया गया था प्यारे बिर्तियों जो की ये भगवान सिव को समर्पित है होई सलेश्वर मंदिर होई सलेश्वर मंदिर प्यारे बिर्दियों भगवान सीव को समर्पित है जिसका निर्मार प्यारे बिर्दियों राजा विश्नु वर्धन के काल में किया गया था कब किया गया था बारवी सताब्दी में किया गया था प्यारे बिर्दियों वॉर्णरर ने Blue Water Policy लागू की है. प्यारे बिर्दियों सबसे पहले नंबर पर आते हैं पुर्थगाली इनकी कंपरी का नाम Estado दा अमाँ वापस आया फिर वास्कोडेगा माँ अपने साथ बहुत सारे अन्य व्यापारियों को लाया धीरे धीरे भारत में क्या हुआ कि पुर्तगाली सक्ति की अब इस पुर्तगाली सक्ति के प्रारम में प्यारे भृतियों पुर्तगाली ने अपने गवर्नर बनाने प्रार लागियो बिलु को तो किस पूर्टवाली गवर्नने लागियो नेकिटी प्यारे पुर्थियो तो किस ने कीती पंद्रशोंपाच में किस ने की ती फ्रांसिस्कोटी अलमीडा ने की थी प्यारे बिर्तियों पर इस नीति को सफल बना नहीं पाया अलमीडा तो प्यारे बिर्तियों हमेशा याद रखिएगा कि इस नीति को अगर पूँछे कि इस नीति को सफल किसने बनाया अल्बुकर किने बनाया क्लियर हो गया अगले प्रिशने पर आईए मुहमडन एंगलो ओरियंटल कॉलिज की इस्थापना कहां पर की गई थी प्यारे बिर्तियों तो हमेशा याद रखिएगा 1875 में मुहमडन एंगलो ओरियंटल कॉलिज की इस्थापना की गई प्यारे बिर्तियों बाद में यही मुहमडन एंगलो ओरियंटल बिर्तियों आप एम यू के नाम से जाना जाता है जिसे हम अलिगर मुस्लि मुस्थापना की गई थी मुहमडन एंगलो ओरियंटल कॉलिज की इस्थापना की गई थी क्लिЕर हो गया किस इस्तंधारी प्राडी को उड़न लोमडी कहा जाता है। flying fox के नाम से किस इस इस्तंधारी जो mammals है order and Lumडी के नाम से प्यारे बरतियो थो बोलो चम्गादर को, जितने भी इस्तंधारी प्राड़ी है जो उड़ सकता है अगर उड़ सकता है इस लिए इसे क्या कहते हैं? इसे उड़नलोमडी कहते हैं lab क्या कहते हैं? उड़नलोमडी blind box. ठीक है? समझ में आ गया? समझ में आ गया मेरे सेरों को. अगले प्रिस्मे पर आ जाईए एगमार के क्या है पूछ रहा है एगमार के क्या है एग देख करके अन्दा मत समझेगा सावन चल्ला है ठीक है एगमार के क्या है तो देखिये बात करें एगमार के क्या है प्यारे भृतियो तो एगमार के क्या है तो एगमार के एक ऐसा प्रमाण चिन होता है प्यारे भृति ऐसी आसा की जाती है ऐसी उमीद की जाती है कि जिन उत्पादों पर जिन क्रसी उत्पादों पर जिन खाद उत्पादों पर एगमार्ग का प्रमानित लगा है उनका जो मनलब वो जो उत्पाद है वो जो प्रोडक्ट है वो अपने मानुकों पर खर उतरते हैं प्यारे बिर् जब भी पूछे कि एकमार्क क्या है तो आफसन में होगा अंड तो अंडा मत लगाना नहीं अंडा आ जाएगा प्यारेबिरतियों एकमार्क का सीधास अर्थ है एक बिशेश परकार का प्रमार्ण्चिन प्रमार्ण्चिनें है जोकि क्रसी एवं के साथ साथ खाद पदार्थों यानि खाद उत्पादों पर भारस सरकार द्वारा लगाया जाता है क्लियर हो गया अगले प्रस्ण पर आ जाईए अगला प्रस्ण कहता है कि गेहुं की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुकत है गेहुं की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है प्यारे भृतियों, दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी क्या है प्यारे भृतियों, तो यह रेत, रेत और खाद का मिस्रण होता है, यह रेत और खाद की मिस्रण है यह मिट्टी प्यारे भृतियों, जिसमें 40% साल्ट मिलेगा, जिसमें 40% साल्ट मिलेगा, 20% प्यारे भृतियों चिकने मिट्टी मिलेगी और 40% आपको रेत मिलेगी 40, 20, 60, 40, 100, 100% की बात करें तो ये दो मट मिट्टी है जो कि गेहूं की खेती के लिए मिट्टी उपयुक्त पाई जाती है जियोग्राफी भोगोल में जब भी प्रसन आये जो कि previous year question में इसे पूंचा जा चुका है कि गेहूं की खेती या गेहूं की करसी के लिए कौन से मिट्टी उपयुक्त होती है दो मट मिट्टी प्यारे भृतियों बिल्कूल उपयुक्त होती है योगोसलाविया की राजधानी क्या है अगला प्रशन पूंच रहा है योगोसलाविया की राजधानी ब मुद्रा की तो इसकी मुद्रा है सर्वियाई दिनार सबसे पहले देखो युग इसलाविया की राजधानी क्या है तो कहदो बेल ग्रेड है पहले कहदो बेल ग्रेड है मुद्रा क्या है तो इसकी मुद्रा है सर्वियाई दिनार सर्वियाई दिनार इसकी मुद्रा का नाम है डियागो गार्सिया कहां इस्तित है प्यारे बिर्तियों को इस्ट नंबर 14 पूँच रहा है आपसे कि डियागो गार्सिया कहां है तो दिमाग में आएगा कि डियागो गार्सिया ये क्या है तो डियागो गार्सिया की बात करें प्यारे बिर्तियों तो डियागो गार्सिया प्यारे बिर्तियों ये आपका उस्न कडिबंदी पदचिन के आकार का पैरों के आकार का प्यारे बिर्तियों एक मुंगा प्रवाल दीप है प्यारे बिर्तियों जो कि हिंद महासागर में इस्तित है इसे डियागो गार्सिया कहते है डियागो गार्सिया कहां इस्तित है बोल आपात काल 25 जून 1975 से ले करके 21 मार्ज 1970 तक चला यानि कि लगभग आपका ये चला लगभग 21 महिने चला प्यारे बिर्दियों इंद्रा गांधी की सरकार में चला था ये इंद्रा गांधी की सरकार में आपात काल लगाय गया था अगर कोई पूचे की राष्ट पती कौन है तो कहना की राष्ट पती थे फखरुद्दीन अली एहमद जी राष्ट पती थे प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी थी प्यारे भृतियों और हाल ही में करंट का प्रशन बता रहा हूं की हाल ही में प्यारे भृतियों को भारस सरकार ने एक निरणा लिया है कि प्रतेक वर्स 25 जून को प्यारे भृतियों क्या करेंगे इस 25 जून को संबिधान हत्या दिवस प्यारे भृतियों मनाएंगे संबिधान हत्या दिवस मनाने का निर्णा लिया है भार सरकार ने प्रतेक वर्स 25 जून को हमेशा याद रखेगा प्यारे बिर्तियों Recently का मामला है आपात क्याल के समय भारत के राष्ट पती फकरुद्दीन अली एहमत माई पैसेज फ्रॉम इंडिया किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है प्यारे बिर्तियों आपके प्रिशन पत्र में प्यारे बिर्तियों स्टेटिक जीकी के पूर्सन में एक महात्पूर्ण दिवस भी पूछा जाएगा एक पुस्तक की राइटर का नाम भी पूछा जाएगा एक प्रसिद्ध इस्थल भी पूछा जा सकता है प्यारे बिर्तियों तो बात करें कि आपकी जो माई पैसेज फ्रॉम इंडिया किसके द्वारा लिखी गई थी तो प्यारे बिर्तियों इस्माइल मर्चेंट नामक एक ऐसे ब्यक्ति हैं इस्माइल मर्चेंट इस्माइल मर्चेंट नामक वो ब्यक्ति हैं जिन्नोंने माई पैसेज फ्रॉम इंडिया नामक पुस्तक लिखी है क्लियर हो गया भारती संशम्विधान की कौन सी अनुसूची भारती गड़ राज जी की आधिकारिक भासाओं की सूची प्रदान करती है प्यारे भरतियों वो आठवी अनसूची है ठीक है आठवी अनसूची भारती गड़ राज्य की भासा की बात करती है प्यारे बिरतियों जिसमें बात करें तो 22 भासा का उल्ले के किया गया है अगर बात करें तो पहले तो मोल रूप में इसमें 14 भासा आए थी आज आधी के बात से सम्विधान के निर्मार के बास से अब तक की अगर बात करें तो इस आठमी अनुसूची में 12 आधिकारिक भासाएं कर दी गहीं किछी बास बैस पहले कितनी पी बोलो 14 थी ठीक है अगले प्रस्ण पर आजाओ भारती संबिधान में राज्जी के नीत निदे सकत्तों की अधारणा को कहां से लिया गया तो बोलो आईरलेंड के संबिधान से लिया गया है ऐर्लेंड देश से लिया गया है प्यारे भृतियों साथ हमने बहुत सारी अन्य चीजों को लिया है प्यारे भृतियों बात करें नागरिक्ता को कहां से लिया गया बोलो ब्रिटेन से लिया गया मौली का धिकारों को कहां से लिया गया यूएसे से लिया गया विदी द्वारा इस्थापिक प्रक्रिया को कहां से अपनाया बोलो जापान से अपनाया बहुत सारी चीज़े हैं प्यारे भृतियो जो कि हमने अनेक अनेक जगह से लिया है प्यारे भृतियो भाई चारे की भावना को कहां से अपनाया फ्रांसीसी ग फरुखाबाद जिले में इस्तित है ये वही जगह है प्यारे भिर्थियो जहाँ पर पांडवों के अर्जुन ने द्रोपदी से विवाय करने के लिए मचली की आग पर निसाना लगाया था ये वही भेड़ खुंड जगह है प्यारे भिर्थियो ये उत्तर प्रदेश के फरुखाबाद जिले में इस्तित है जहाँ पांडवों ने मचली पके आग पर निसाना साधा था द्रोपदी के विवाय के लिए और प्यारे भिर्थियो आप इस सिरीज पर निसाना साध्दो कॉस्टेबल बन जाने के लिए थीक है चलिये बाजारा कलास में आना भी चाहिए अगले प्रिसन पर आईए भारती ससस्त्र बलों में add-dicamp बनने वाली प्रथम प्रथम महिला अधिकारी कौन है भारती ससस्त्र बलों में अगला प्रिसन है कि भारती ससस्त्रबलों में एडड डी कैम्प बनने वाली पर्थम महिला अधिकारी कौन है, यह पूँछ रहा है प्यारे बिरतियों, तो हमेशा याद रखियेगा, वायु सेना की, वायु सेना की जो स्कौाडरन लीडर है, प्यारे बिरतियों, स्कौाडरन लीडर मनीजा स्वास्त दिवस प्रतिवर्स कब मनाये जाता है तो बोलो साथ अपरेल को मनाये जाता है विगी स्थापने हुई अता डम्लुएच ने सरोसम्मती से यह ने लिया कि वह आने वाले प्रतेग वर्स में प्यारे भृतियों साथ अप्रेल को विश्व स्वास्त दिवस के रूप में मनाया जाएगा अगले प्रस्ण पर आईए प्रसासनिक सुविधा है तो यूपी में कितने सहरी निकाह हैं प्रसासनिक सुविधा है तो यूपी में कितने सहरी निकाह है प्यारे भिरतियो moisty याद रखियेगा कि प्रसासनिक垃ः कि द्रस्टी से प्यारे भरतियों उत्तर में आठारह मंड़ा घान से सुनें सुनिए पिर से प्रसासमिक सुविधा की द्रश्टी से उत्तर प्रदेश में 18 मंदल, 4 संभाग, 75 जिले, 915 सहरी निकाय, 825 विकास खंड और 8135 न्याय पंचायत हैं अगले प्रश्टी पर आईए, उत्तर प्रदेश में 1887 में प्रकासित होने वाले समाचार पत्र हिंदुस्तान के संपादक कौन थे? तो हिंदुस्तान के संपादक थे प्यारे भरतियों, बोलो मदन मुहन मालविये जी, मदन मुहन मालविये थे? उत्तर प्रदेश में प्रथम बार, 1887 में प्रकासित होने वाले दैनिक समाचार पत्र प्यारे भरतियों, हिंदुस्तान के संपादक मदन मुहन मालविये जी थे? क्लियर हो गया, अगले प्रशन पर आजाओ, मरदा जिसमें मुख रूप से पोटास की कमी है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है, प्यारे भरतियों, तो हमेशा याद रखिएगा, जौनपूर, आजमगड़, मौव, जौनपूर, आजमगड़, मौव, तीन जिले, जिनकी मुख रूप से पोटास की कमी पाई जाती है, प्यारे भरतियों, ठीक है, क्लियर हो गया, अगले प्रशन पर चलिए, अगला प्रशन है, अगला प्रशन कह रहा है कि दिसम्बर 2020 में किसने क्लासिक इंपिरियल जहाज को लांच किया था, प्यारे भरतियों, तो हमेशा याद रखियेगा, नितिन, नितिन गड़करी, नितिन गड़करी, नितिन गड़करी ने दिसम्बर 2013 में प्यारे भरतियों, क्लासिक इंपिरियल नामक जहाज को लांच किया था, क्लियर हो गया, अगले प्रशन पर आओ, समुद्री तक्नीकी प्रदर्शनी, कर 24 का उद्गाटन कहां पर किया गया था, प्यारे भरतियों, तो हमेशा याद रखियेगा, विसाखा पटनम में किया गया था, समुद्री प्रदर्शनी, एम्टेक्स 24 का उद्गाटन, विसाखा पटनम में किया गया, प्यारे भरतियों, ये समुद्री प्रदर्शनी, जो ह ये मिलान 2024 की एक विशेषता है जो कि नौसेना में भारत की प्रगति को प्रदर्सित करता है मिलान 2024 की एक अनूटी विशेषता प्यारे भृतियों जो नौसेना यों प्रद्योगी की छेतर में भारत की प्रगति को प्रदर्सित करता है प्यारे बिरतियों, बात करें, तो इस प्रदर्शनी का उद्गाटन किस ने किया, अगर पूछें, M.T.E.C. 24 का उद्गाटन किस ने किया, पूछते हैं, पूछा जाता है, राजनात सिंग ने किया, रच्छा मंतरी, राजनात सिंग ने इसका उद्गाटन किया, प्यारे ब रखिएगा कि भारत के सभी समुद्री जो जितने भी भारत के सभी समुद्री उद्योग हैं इनके सुरच्छित और समर्द भविस्त को ले जाने के लिए ये इसका सबसे बड़ा उद्देश है गहां पर किया गया विसाखा पटनम में किया गया किस ने किया राजनास सिंग ने किया तो भारत की प्रगतिक लिए भारती सभी प्रकार के समुद्री उद्योग्ों को सफलता और उचाई पर ले जाने के लिए 2013 की Westwick Cyber Aparad Report में भारत की ranking क्या थी प्यारे बिर्तियो ये पूछा जाता है सूचकांक और इंडेक्स पर बात हो जाती है कभी कभार ranking पूछ ली जाती है प्यारे बिर्तियो तो पूछ रहा है कि 2023 की जो Westwick Cyber Aparad Report में भारत की ranking क्या थी तो लिखो 80 rank थी 80 rank असीवा इस्थान था 18 आपका इस्थान था भारत का प्यारे बिर्तियो बात करें तो इस Cyber Aparad Report 2023 के अंतरगत प्यारे बिर्तियो कहा गया है कि 2023 में 32% 32% भारती उप्योग करता इस्थानी खतरों के निसान पर पाई गए थे प्यारे बिर्तियो बात करें त तो कुल मिलागर के पूरे 24 मिलियन घटनाए घटित हुई 24 मिलियन घटनाए घटित हुई थी प्यारे बिर्तियो अगले प्रिश्ण पर आ जाओ अब इसी पर देखो Westwick Cyber Apparat Report में भारत की रहेंगे कितनी तो बोलो 80 80 80 80 80 अगले नंबर पर आओ अगले नंबर में पूछ रहा है आपसे क्या पूछ रहा है किरा कि संयुक्त सैननाब्यास धर्मगार्जियन बहुत फेमस है धर्मगार्जियन संयुक्त सैननाब्यास धर्मगार्जियन के इन दो पाचवा सीजन था इसके पाचवा सीजन का प्यारे ब्रतियों इसका आयोजन आपका प्यारे ब्रतियों महाजन पाचवा जो सीजन था महाजन फील्ड फाइरिंग रेंज महाजन फील्ड फाइरिंग रेंज ओकरन राजिस्थान में प्यारे ब्रतियों इसका उद्गाट जो तालमेल है वो तालमेल हमारे स्थापितों प्यारे बिर्दियों साथी साथ अंदर संचालन को एक बढ़ावा मिले प्यारे बिर्दियों भारत और जापान के बीच में जो सैन सैयोग है ये सैन सैयोग कैसा हो ये मजबूत हो इन सभी को ले करके प्यारे बिर्दियों सैयो पारिंग रेंज राजिस्थान में किया गया था कब किया गया था तो यह 25 फरवरी से लेकर कि 9 मार्च दोहजार चौबिस तक चला था कहा पर राजिस्थान में किंदे दोसों के बीच बारत जापान के बीच बंतारा पहल किस से संबंदित है प्यारे बिरतियों पूछा गया है कि बंतारा पहल किस से संबंदित है तो बंतारा पहल प्यारे बिरतियों पसु कल्यार से संबंदित है पसु कल्यार से कैसे संबंदित है प्यारे बिरतियों बंतारा पहल तो ध्यान से सुनिएगा Reliance Industries और Reliance Foundation ने क्या किया कि अनंत अंबानी की नितर्तु में अपने बेटे ठीक है उन्होंने क्या किया Reliance Industries ने अनंत अंबानी की नितर्तु में क्या किया इस पहल का एक संचालन किया इस पहल का काम क्या है तो सुनो यह जानवरों को बचाने उनका इलाज करने, साथ ही साथ उनको पुनरवास से सम्मंदित एक विशेश प्रकार की पहल है, जिसे हम बंतारा पहल के नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, बंतारा पहल के नाम से जानते हैं, प्यारे बिर्तियों, ये कारकम गुजरात के जाम नगर रिफाइनरी की क मंदित प्यारे बिर्तियों बहुत सारी समस्याएं आती हैं सरकरंट अफेर कैसे पढ़ें अरे दो-तीन फैक्ट पढ़ो आप्सन में होगा चारों में से कोई एक बिल्कुल सही कर दो सिंपल सी बात है बंतारा पहल किससे संबंदित है पसुप कल्यार से संबंदित है कहां पर गुजरात के जामनगर रिफाइंडरी अभ्यारन में किसके द्वारा अनुन तंबानी के द्वारा सहीट सैनना भ्यास धर्मगार जियन कहां पर भारत और जापान के बीच में कहां पर राजिस्थान में कब 25 फरवरी उसे ले कर गे 9 मार्च क्यों अंतर संबंद अंतर संच चालन सैने सायोग को बढ़ावा देने के लिए बस दो तीन चार पॉइंट ही नोट करो भाईया तो 2030 की बैस्विक अपराद रिपोर्टों बात की रैंकिंग क्या है असी रैंक है कब 2023 में किसलिए बैस्विक अपराद साहीबर रिपोर्ट के अंतरगत प्यारे बिरतियों क कौन सा राज ए बी पीएम जे के तहत पांस करो आईव समान काड जारी करने वाला पहला राज्य बन गया ए बी पीएम जे का मतलब सुनिए आयू समान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग योजना आयुसमान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग योजना के तहट पांच करोड आयुसमान काड़ जारी करने वाला पहला राज्य कौन है प्यारे बिरतियों तो कहो कि गर्व से कहो कि उत्तर प्रदेश राज उत्तर प्रदेश राज प्यारे बिरतियो उत्तर प्रदेश ने अभी हाली में वो रिकार्ड कायम किया है प्यारे बिरतियो जिसने पहले राज जी की रूप में जाना जाता है क्या किया उत्तर प्रदेश ने 5 करोड आयुसमान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य बन गया प्यारे भरतियो उत्तर प्रदेश, 5 करोड कार्ड जारी करने वाला 316 अस्पतालों में प्यारे भरतियो, 7 करोड 43 लाक लाभारती लाभानुत हुए इस आयुसमान भारत की य प्यास किया गया प्यारे भरतियों जो ये सारी चीजे हैं ये उत्तर प्रदेश के आयुसमान पांच करोड़ा आयुसमान की योजना को सफलता पूर्वग इसके सफलता को दरसाता है प्यारे भरतियों ठीक है तो कौन सा राज आखे आयुसमान भारत प्रदान मंत्री जनारो वियोजना के तहत पांच करोर आईसमान कार जारी करने वाला पहला राज़ बन गिया तो प्यारे भृतियों ये राज़ बन गिया कौन सा आपका उत्तर प्रदेश पहला राज़ बन गिया ठीक है आज की कलास कैसी लगी और अवस्ष बताएं जाते जाते एक बार अवस्ष मंतरित हैं प्यारे भृतियों तो जाने जाते जाते इसको कमेंट करें के जरूर बताना प्यारे भृतियों मिलते हैं आपसे इसी क्लास में इसी समय में तब तक के लिए प्यारे भृतियों आपको दो काम करने हैं सबसे पहली बात तो अपने स्वास्त का खयाल लगना है ताकि स्वास्त सही तो सब सही पढ़ाई भी होगी। और दूसरा काम ये है कि आपके अगल बगल पडोस में आपके जान पहचान में वो बच्चे जो तयारी तो करना चाहते हैं तयारी को आखरी अंजाम तक ले जाना तो चाहते हैं लेकिन आर्थिक समस्या है तो यदि आर्थिक समस्या है तो इस क्लास को उठा करके उसके पास उसे फेक के मारो, किलो भाईया ये पड़ो, ठीक है, प्यारे बिरतियों, हिंदी की क्लास, रीजनिंग की क्लास, मैतमेटिक्स की क्लास, जीके जीएस की क्लास, इन सभी कच्छाओं के प्रैक्टिस सेट, आपके अपने परिवार सक्सेस पॉइंट इंडिया चैनल पर आयोजित किये जा रहे हैं, प्यारे बिरतियों, मिलते हैं आपसे कल, इसी समय, इसी क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्नवाद, जै,